नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म में। CTET पेपर 2 सामाजिक विज्ञान के लिए एनसीईआरटी एट्थ क्लास की ज्योग्राफी का मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है उद्योग इंडस्ट्री। यहाँ से एग्जाम में 30 क्वेश्चन अब तक पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन आपको यहाँ पर सबसे पहले दिखाना चाहूँगा किस प्रकार से इस टॉपिक से पूछे गए हैं। किस उद्योग को अक्सर आधुनिक उद्योगों का आधार कहा जाता है? क्वेश्चन इस प्रकार इसी टॉपिक से यहाँ पर पूछा गया है। ये सारे क्वेश्चन मैं आपको बीच बीच में करा दूंगा, ये भी बताऊंगा एनसीईआरटी की किस लाइन से उठाकर पूछा गया है और वीडियो की लास्ट में ये सारे क्वेश्चन आपको करा दूंगा। यहाँ पर है सूची एक को दो से सुमेलित कीजिए, सूचियों में दिए गए कूट का आपको यहाँ पर सही कथन वाला चुनना है, कौन सा यहाँ पर करेक्ट मिलान होगा आपको इसी टॉपिक से ये क्वेश्चन CTET की एग्जाम में पूछा गया है। आगे आपको यहाँ पर ले चलता हूँ। आगे क्वेश्चन है उद्योग का निम्नलिखित में से वर्गीकरण आधार उत्पादों पर लागू होता है। कपास, जूट, ऊन, रेशमी कपड़ा, रबड़, चाय, चीनी, कॉफी और खाद्य तेल। यानी कि ये किस प्रकार के उद्योग के उदाहरण होते हैं। यहाँ पर आप लोगों को कृषि आधारित उद्योग, खनिज आधारित उद्योग और आकार के आधार पर उद्योगों को यहाँ पर समझाऊंगा। यह क्लास बहुत ही बेहतरीन रहने वाली है, इस क्लास को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा। किस उद्योग की अवस्थिति मुख्यतः निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर करती है? क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। कच्चा माल या जलवायु निर्धारित करती है। और आगे आपको यहाँ पर क्वेश्चन दिखाऊंगा। यहाँ पर पूछा गया है स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को निम्न में से किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है, है ना। स्वामित्व के आधार पर भी यहाँ पर अध्ययन करेंगे। चलिए आगे आपको यहाँ पर बताता हूँ। आगे क्वेश्चन है किस उद्योग को नवोदित विकासशील उद्योग यानी कि सनराइज उद्योग के नाम से जानते हैं। सनराइज का मतलब होता है उभरते हुए उद्योग, है ना। ये भी आपको अध्ययन करके बताऊंगा। करेक्ट आंसर यहाँ पर सूचना प्रौद्योगिकी हो जाएगा। ये सब कुछ मैं आपको बाद में बता दूंगा एनसीईआरटी बुक में, जब आपको वहां पर बिल्कुल अच्छे ढंग से समझाऊंगा। आगे किस प्रकार से है, यहाँ पर कथन वाला क्वेश्चन है संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व व संचालन राज्यों और व्यक्तियों अथवा व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है। संयुक्त क्षेत्र का कथन भी अमूल डेयरी संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है। यहाँ पर संयुक्त क्षेत्र, सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र का भी अध्ययन करेंगे, इसलिए महत्वपूर्ण आज की यह क्लास रहने वाली है। और आगे यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, आगे पूछा गया है जब कई उद्योग एक दूसरे के करीब होते हैं और अपनी निकटता के लाभों को साझा करते हैं तो इसे क्या कहते हैं? इसको क्या बोलते हैं? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। टॉपिक यहाँ पर आ चुका है जिसका नाम है उद्योग। इस टॉपिक में जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियां होंगी जो आपके एग्जाम के लिए उपयुक्त होंगी, उन सभी जानकारी को बताकर यहाँ पर चलूंगा। सबसे पहले बात करते हैं उद्योग की। उद्योग का संबंध आर्थिक गतिविधि से है जो कि वस्तुओं के उत्पादन, खनिजों के निष्कर्षण अथवा सेवाओं की व्यवस्था से संबंधित है। उद्योग क्या है दोस्तों? सेवाओं की व्यवस्था से संबंधित उद्योग होता है जिसके अंतर्गत उत्पादन किया जाता है, खनिजों का निष्कर्षण किया जाता है, वही उद्योग कहलाता है। उद्योग का संबंध आर्थिक गतिविधियों से होता है, जैसे लोहा और इस्पात उद्योग वस्तुओं के उत्पादन से संबंधित हैं, कोयला खनन उद्योग कोयले को धरती से निकालने से संबंधित है तथा पर्यटन सेवा देने से संबंधित उद्योग भी होते हैं। आगे आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ सबसे महत्वपूर्ण जानकारी। वो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी कौन सी है? वो है उद्योगों का वर्गीकरण। उद्योगों का जो वर्गीकरण किया गया है कच्चे माल के आधार पर किया गया है, आकार के आधार पर किया गया है, स्वामित्व के आधार पर किया गया है। सबसे पहले आपको समझाना चाहूंगा कच्चे माल। कच्चे माल में दोस्तों कृषि भी आ जाती है, है ना। कृषि आधारित उद्योग आते हैं, खनिज आधारित आते हैं, समुद्र आधारित आते हैं और वन आधारित उद्योग आते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँ आकार में दो प्रकार के आते हैं, एक तो छोटा यानी कि लघु, एक होता है दीर्घ यानी कि बड़े पैमाने के उद्योग। लघु आकार में कुटीर उद्योग जैसे आते हैं, बड़े उद्योग में आपकी बड़ी बड़ी मशीनरी वाले उद्योग आते हैं। और स्वामित्व उद्योग में दोस्तों क्या क्या होता है? निजी उद्योग होता है, संयुक्त क्षेत्र का उद्योग होता है और सार्वजनिक क्षेत्र का उद्योग इसी में सम्मिलित किया जाता है, है ना। तो ये निजी क्षेत्र, संयुक्त क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र में स्वामित्व के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। सबसे पहली यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है कच्चे माल के आधार पर। कच्चे माल के आधार पर दोस्तों कृषि आधारित उद्योग होते हैं, खनिज आधारित होते हैं, समुद्र आधारित होते हैं और वन आधारित उद्योग होते हैं। अब आपको यहाँ पर बताऊंगा कृषि आधारित उद्योग। यहाँ से एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। कृषि आधारित उद्योग जो हम लोगों को खेती से प्राप्त होते हैं वो कहलाते हैं कृषि आधारित उद्योग। जैसे वनस्पति से भी प्राप्त हो सकते हैं और जंतु आधारित जो उत्पाद होते हैं जिनका हम लोग उपयोग करते हैं वो कृषि आधारित होते हैं। जैसे खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र जो कि कपास से निर्मित होते हैं, डेयरी उत्पाद यानी कि जो दूध से संबंधित उद्योग किसमें आते हैं, कृषि के अंतर्गत ही आते हैं। चर्म उद्योग यानी कि चमड़े वाला जो उद्योग है ना, लीदर इंडस्ट्री, वो भी चर्म उद्योग कृषि में ही आती है। तो ये उदाहरण बहुत इंपॉर्टेंट हैं। खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद, चर्म उद्योग, ये किसके उदाहरण हैं? ये कृषि आधारित के उदाहरण हैं। यहीं से एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है, उस क्वेश्चन को आपको यहाँ पर कराता हूँ, फिर आपको खनिज आधारित के बारे में आपको बताता हूँ। क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कृषि आधारित उद्योग नहीं है? वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, मत्स्य तेल निर्माण या चर्म उद्योग। मैंने आपको क्या क्या बताया? वनस्पति तेल ये भी कृषि में ही आती है, और सूती वस्त्र जिसमें कि कपास उत्पादित किया जाता है वो भी कृषि आधारित उद्योग ही है। और चर्म उद्योग मैंने आपको बताया जो कि कृषि आधारित होता है, क्योंकि कृषि आधारित में जंतुओं से जो उत्पादित पदार्थ हैं उनको भी सम्मिलित किया जाता है। परंतु मत्स्य तेल निर्माण ये कोई भी कैसा कैसा है? मत्स्य जो तेल है ये समुद्र वाला है। कैसा है? ये समुद्र उद्योग की श्रेणी में आता है, क्योंकि समुद्र में मछलियां अधिक पाई जाती हैं, उन मछलियों का तेल निकाला जाता है, इसलिए मत्स्य तेल निर्माण ये समुद्र आधारित उद्योग है, ना कि कृषि आधारित उद्योग है। समुद्र आधारित मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। यहाँ पर बात करेंगे खनिज आधारित उद्योग की। मैंने आपको कृषि आधारित उद्योग के बारे में बता दिया। खनिज आधारित उद्योग ये कैसे उद्योग हैं? ये प्राथमिक उद्योग हैं जो खनिज अयस्कों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। इन उद्योगों के उत्पाद अन्य उद्योगों का पोषण करते हैं। अयस्क से निर्मित लोहा खनिज आधारित उद्योग का उत्पाद है। यह कई अन्य उत्पादों के विनिर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, जैसे भारी मशीनों, भवन निर्माण जो सामग्री होती है उसका इस्तेमाल, रेल के डिब्बे बनाने में किसका इस्तेमाल किया जाता है? खनिज आधारित। खनिज आधारित में लोहा उद्योग जो होते हैं ना, उनको सम्मिलित किया गया है। अब आगे यहाँ पर बात करेंगे किसकी? समुद्र आधारित उद्योग से। समुद्र से क्या क्या निर्माण किया जाता है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सागरों और महासागरों से प्राप्त उत्पादों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। समुद्री खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और मत्स्य तेल निर्माण इसके उदाहरण हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए मत्स्य तेल निर्माण किसका उद, उद, मतलब कि उदाहरण है, तब आप बताओगे समुद्र आधारित उद्योग का उदाहरण है। यहाँ पर बात करेंगे वन आधारित उद्योग की। जो वनों से प्राप्त होने वाले चीजें हैं ना, वही होती है वन आधारित उद्योग। जैसे हम लोगों को कागज प्राप्त होता है, औषधि प्राप्त होती है ना, औषध रसायन, फर्नीचर भी प्राप्त होते हैं, भवन निर्माण से वनों से संबंधित उद्योग इसी के अंतर्गत आते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कागज, कागज किस आधारित उद्योग है, तो ये वन पर आधारित उद्योग है। चलिए अब बात करेंगे किसकी बात करेंगे, आकार के आधार पर। अभी तक मैंने आपको क्या बताया, कच्चे माल के आधार पर मैंने आपको बताया था उद्योगों के प्रकार, है ना। अब बात करेंगे आकार के आधार पर। आकार के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, एक छोटे पैमाने के होते हैं, एक होते हैं बृहद। बृहद यानी कि बड़े, छोटे का मतलब होता है लघु, लघु का मतलब छोटा, बृहद का मतलब होता है बड़ा, यानी कि बड़े आकार के और छोटे आकार के उद्योगों की यहाँ पर बात करेंगे। उद्योगों के आकार का तात्पर्य निवेश की गई पूंजी की राशि, नियोजित लोगों की संख्या और उत्पादन की मात्रा से है। मतलब आप समझो, जो उद्योग होते हैं ना छोटे छोटे उद्योग में कम पूंजी लगेगी, कम राशि लगेगी, है ना, इसमें नियोजित लोग होते हैं यानी कि लोगों की संख्या कम होती है। और जो बड़े आकार के होते हैं उसमें लोगों की जनसंख्या अधिक होती है, अधिक लोग एक साथ काम करते हैं, उसमें रुपए यानी कि धन का भी अधिक इस्तेमाल किया जाता है। इतना अंतर है, है ना। इस आधार पर लघु आकार के उद्योग और बृहद आकार के उद्योग में इनको बांटा गया है। यहाँ पर बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, कुटीर या घरेलू उद्योग छोटे पैमाने के उद्योग हैं। कुटीर या घरेलू उद्योग, कुटीर का मतलब जैसे रस्सी बनाना, है ना, चटाई बनाना, दस्तकार करना, ये क्या है, हाथ से जो निर्माण करी जाती हैं वस्तुएं, जैसे टोकरी बुनना, मिट्टी के बर्तन बनाना, अन्य हाथों से बनाई गई वस्तुएं कुटीर उद्योग के उदाहरण हैं। सिंपल सी बात है, गांव देहात में क्या होता है, लोग अपने हाथों से विभिन्न प्रकार की चीजों का निर्माण करते हैं, जो कि कुटीर उद्योग अथवा लघु उद्योग या घरेलू उद्योग के नाम से ही जानते हैं, है ना। जैसे रस्सी बनाना, चटाई बनाना, टोकरी बनाना, मिट्टी के बर्तन बनाना इत्यादि। अब बात करेंगे बड़े पैमाने के उद्योग की, जो बड़ी मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन करते हैं उनकी तुलना में छोटे पैमाने के उद्योग कम पूंजी व प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करते हैं। वहीं जो बड़े पैमाने के उद्योग होते हैं वो पूंजी का निवेश अधिक करते हैं और प्रयुक्त प्रौद्योगिकी का उच्च स्तरीय यहाँ पर इस्तेमाल होता है, यानी कि टेक्नोलॉजी का यहाँ पर अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया जाता है बड़े वाले उद्योगों में। जैसे रेशम, रेशम बुनाई, खाद्य प्रकरण उद्योग लघु पैमाने के उद्योग हैं, जबकि ऑटोमोबाइल और भारी मशीनों का उत्पादन बड़े उद्योग के उदाहरण हैं, है ना, बड़े उद्योग के उदाहरण हैं। चलिए आगे बात करेंगे अब स्वामित्व के आधार पर। स्वामित्व का मतलब समझ लो, स्वामित्व का मतलब होता है मालिक, मालिक कौन है इसका, है ना, स्वामित्व का मतलब होता है मालिक। तो मालिक के आधार पर अब आपको बताऊंगा, ठीक है ना। निजी क्षेत्र में बांटा गया है, यहाँ पर किस किस क्षेत्र में बांटा गया है, पहला तो है निजी क्षेत्र, दूसरा है राज्य स्वामित्व अथवा सार्वजनिक क्षेत्र के नाम से जानते हैं, तीसरा है संयुक्त क्षेत्र, है ना, और सहकारी क्षेत्र में वर्गीकृत किया जाता है। सबसे पहले बात करेंगे निजी क्षेत्र। निजी क्षेत्र यानी कोई खुद व्यक्ति मालिक हो उसका।
उद्योगों का स्वामित्व और संचालन एक व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह के द्वारा किया जाता है। या तो एक व्यक्ति होगा खुद ही या अन्य व्यक्तियों का समूह होगा, जो कि किसका उदाहरण होगा? निजी क्षेत्र यानी कि प्राइवेट सेक्टर का उदाहरण होगा। वहीं सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व संचालन सरकार द्वारा होता है। सार्वजनिक का मतलब होता है जो सभी जगहों पर व्याप्त उद्योग होते हैं, क्षेत्र होते हैं, जिनका संचालन सरकार द्वारा किया जाता है, वो सार्वजनिक के अंतर्गत आते हैं। वहीं मैं उदाहरण के तौर पर बात करूं, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और steel authority of India limited संयुक्त क्षेत्र के, ये कैसे उदाहरण हैं? ये दोस्तों स्वामित्व के उदाहरण हैं। कौन सा स्वामित्व के उदाहरण है? सार्वजनिक। सार्वजनिक में अधिकार किसका होता है? सरकार का होता है, राज्य सरकार कह लो या सरकार का अधिकार होता है। जैसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स कंपनी हो गई, steel authority of India limited company हो गई, इनका स्वामित्व कौन है? सार्वजनिक क्षेत्र का स्वामित्व है। क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछा गया कि सार्वजनिक क्षेत्र का स्वामित्व कौन कौन सी कंपनी है, तो ये कंपनी आप लोग याद रखना जो कि सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। आगे बात करूंगा यहाँ पर, चलिए यहाँ पर बताया गया है कि स्वामित्व और संचालन राज्यों और व्यक्तियों तथा व्यक्तियों के समूह के द्वारा होता है। मारुति उद्योग लिमिटेड संयुक्त क्षेत्र के उद्योग का एक उदाहरण है। मारुति उद्योग कैसा है? ये भी दोस्तों संयुक्त क्षेत्र का ही उदाहरण है। सहकारी क्षेत्र के उद्योग का स्वामित्व संचालन कच्चे माल के उत्पादकों या पूर्तिकर्ताओं या कामगारों अथवा दोनों के द्वारा किया जाता है। जैसे आनंद मिल्क यूनियन, जो आनंद दूध डेयरी है ना, आनंद मिल्क जो हम लोग पीते हैं ना, वो कैस किस उदाहरण के अंतर्गत आती है? वो आती है सहकारी क्षेत्र के उदाहरण के अंतर्गत ये वाली। और सुधा डेयरी सहकारी, ये भी सहकारी क्षेत्र में ही आते हैं। ठीक है ना, इतना आपको मैंने समझा दिया। अब आपको यहाँ पर क्वेश्चन करा देता हूँ स्वामित्व पर आधारित वाले क्वेश्चन को। चलिए क्वेश्चन को यहाँ पर कराता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया है, स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को निम्न में से किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र, संयुक्त और सहकारी क्षेत्र। इन सभी के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। अगर आपसे पूछा जाए छोटे और बड़े पैमाने किस आधार पर उद्योग का वर्गीकृत किया गया है, तो ये किया गया है आकार के आधार पर। आकार के आधार पर कुटीर उद्योग, जो मैंने आपको बताया था, छोटे और बड़े पैमाने के उद्योग जो कि आकार के आधार पर इनको बांटा गया है। कृषि आधारित, वन आधारित और खनिज आधारित किसके आधार पर ये किए गए? ये किए गए हैं कच्चे माल के आधार पर। किसके आधार पर? कच्चे माल के आधार पर इनको वर्गीकृत किया गया है। सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, जो कि स्वामित्व, स्वामित्व यानी कि हकदार के रूप में इसको यहाँ पर बांटा गया है, स्वामित्व के रूप में। ये सारी चीजें आपको मैंने बताई दी हैं। आकार वाला भी बता दिया, कच्चे माल के आधार पर भी बता दिया, स्वामित्व वाला भी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, ठीक है ना। आगे यहाँ पर क्वेश्चन और पूछा गया है, यहाँ पर है संयुक्त क्षेत्र के उद्योग का स्वामित्व व संचालन राज्यों और व्यक्तियों अथवा व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है संयुक्त क्षेत्र का। ये बात सही है या गलत है? ये बात सही है, है ना। एक चीज याद रखना आप लोग, सार्वजनिक की अगर मैं बात करूं, सार्वजनिक, सार्वजनिक जो होते हैं इसमें केवल और केवल सरकार, सरकार का हक होता है सार्वजनिक में, परंतु संयुक्त क्षेत्र में सरकार भी सम्मिलित हो जाएगी और व्यक्ति या व्यक्ति का समूह भी शामिल हो जाएगा और उद्योग, उद्योग जो संचालित करता है वो भी सम्मिलित हो जाएगा। परंतु संयुक्त क्षेत्र में सभी लोग शामिल होते हैं, इसमें राज्य सरकार भी होती है, व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह भी शामिल होता है। ये बात कैसी है? करेक्ट बात है। अमूल डेयरी संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है। अमूल डेयरी किसका उद्योग है? अमूल डेयरी जो दोस्तों है ये संयुक्त क्षेत्र का उद्योग नहीं है। किसका उद्योग है ये दोस्तों? है उद्योग सहकारी उद्योग है। कैसा है? सहकारी उद्योग है। सहकारी उद्योग में क्या होता है? इसमें मजदूर यानी कि जो कामगार लोग होते हैं उनको शामिल किया गया है, साथ ही साथ उस क्षेत्र को भी सम्मिलित किया गया जो इसका मालिक है, है ना, उसको बोलते हैं अमूल डेयरी। किसका उदाहरण हो जाएगा? सहकारी का उदाहरण हो जाएगा। मैंने आपको समझा भी दिया था। यहाँ पर बी गलत हो जाएगा, पहला राइट हो जाएगा, पहला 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 यहाँ पर राइट होगा। ए सत्य है और बी असत्य है। अब आगे यहाँ पर बात करूंगा उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर लिखी गई है। क्वेश्चन भी एग्जाम में यहाँ से 2 से 3 पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर कराई दूंगा। सबसे महत्वपूर्ण चीज आप यहाँ पर समझ लो जो कि यूपीएससी के एग्जाम तक आपको यहाँ पर में काम आ जाएगी। कौन सी चीज है? वो चीज है उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। पहला कारक यहाँ पर बताया गया है कच्चे माल की उपलब्धता, भूमि, जल, श्रम शक्ति, पूंजी, परिवहन और बाजार। ये कैसे हैं इनको आपको यहाँ पर समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल सरल शब्दों में। जैसे कच्चा माल जहां पर प्राप्त होगा, जहां पर आसानी से, जहां पर आसानी से कच्चा माल मिल जाएगा वहीं पर लोग क्या कर लेंगे, वहीं पर उद्योग को स्थापित कर लेंगे। जहां पर लोगों को कच्चा माल आसानी से उपलब्ध हो जाएगा वहीं पर उद्योग धंधे स्टार्ट हो जाएंगे, पहली बात। दूसरी भूमि, भूमि जहां की मृदा उपजाऊ होगी यानी कि कृषि योग्य भूमि होगी, वहां पर खेती बाड़ी अच्छी होगी तो वहां पर भी उद्योग स्थापित किए जा सकते हैं, क्योंकि वहां पर खेती अच्छी होगी, अनाज होगा, अनाज से संबंधित कृषि आधारित उद्योग वहां पर आपके स्थापित हो जाएंगे। वहीं दूसरी बात जल, जल जहां पर दोस्तों आसानी से उपलब्ध हो जाए, जैसे नदियों के किनारे भी आपके उद्योग स्थापित किए जाते हैं, जहां पर जल आसानी से उपलब्ध हो जाए कंपनी की आपूर्ति के लिए, तो वहां पर भी उद्योग आपके स्थापित किए जाते हैं। श्रम, श्रम का मतलब होता है मजदूर, जहां पर अच्छे खासे श्रमिक लोग मिल जाएं, मजदूर कर मजदूरी करने वाले लोग मिल जाएं, वहां पर भी उद्योग धंधे आपके स्थापित किए जाते हैं। वहीं शक्ति, शक्ति का मतलब है साधन, किससे? साधन, जहां पर अच्छे खासे साधन उपलब्ध हों, है ना, उद्योग की स्थिति के लिए, वो भी उसकी अवस्थिति को प्रभावित करता है। वहीं परिवहन और पूंजी, जिसके पास अधिक धन होगा ना कंपनी के पास, तो वही ना उद्योग को स्थापित कर पाएगा, जो कि अवस्थिति को प्रभावित करने का कारक है। परिवहन, जहां पर दोस्तों अच्छा खासा परिवहन संचार, जहां पर सड़कें बेहतरीन हैं, रोड चमाचम है, है ना, परिवहन की कोई दिक्कत नहीं है, तो लोग वहीं तो अपने उद्योग धंधों को स्थापित करेंगे ना, तो ये भी यहाँ पर प्रभावित करने का कारक बताया गया है। बाजार बहुत महत्वपूर्ण है, जहां पर दोस्तों बाजार होते ना, वो उद्योग धंधों की स्थिति को प्रभावित करने का सबसे महत्वपूर्ण कारक माना गया है। बाजार अच्छे दामों पर चीजों को खरीदते हैं व बेचते हैं ना, विनिमय के लिए बाजार को जाना जाता है। उद्योग में निर्मित कोई भी वस्तु बाजार में अति शीघ्र पहुंच जाएगी, वहां पर चीजों को बेच भी दिया जाएगा, इसलिए उद्योग आपके बाजार के निकट भी स्थापित किए जाते हैं, जो कि कारक मैंने आपको एक एक करके सभी बता दिए। चलिए आगे बात करेंगे। उद्योग उन्हीं स्थानों पर केंद्रित होते हैं जहां उनमें से कुछ ये सभी कारक आसानी से उपलब्ध होते हैं, यानी कि ये सभी कारक जहां पर आसानी से उपलब्ध हो जाए वहीं पर उद्योग भी आपके इस मतलब कि बना दिए जाते हैं। कभी कभार क्या होता है, सरकार कम दाम पर विद्युत उपलब्धता, कम परिवहन लागत, अन्य अवसंरचना जैसे प्रोत्साहन करती है ताकि पिछड़े क्षेत्रों में भी उद्योग स्थापित किया जा सके। औद्योगिकरण से प्रायः नगरों और शहरों का विकास व वृद्धि होती है। तो उद्योग में नगरों और शहरों का विकास बढ़ता दिखाई पड़ता है। अब बात यहाँ पर करेंगे औद्योगिक तंत्र की। किसकी? औद्योगिक तंत्र की बात यहाँ पर करेंगे। औद्योगिक तंत्र में निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल हैं। निवेश में कच्चे माल, श्रम, भूमि की लागत, जल की उपलब्धता, परिवहन, विद्युत और अन्य अवसंरचना शामिल है। प्रक्रम में कई तरीके के क्रियाकलाप भी सम्मिलित किए गए हैं, है ना। प्रक्रमों में ओटाई, कटाई, बुनाई, रंगाई, छपाई भी शामिल की जाती है। किसमें? औद्योगिक तंत्र में। यहाँ पर दोस्तों अभी मैंने आपको क्या बताया, औद्योगिक अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। यहाँ से क्वेश्चन जितने पूछे गए उसको मैं आपको यहाँ पर कराने का प्रयास करता हूँ।
क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा गया था, किस उद्योग की अवस्थिति मुख्यतः निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर करती है, कच्चे माल या जलवायु? तो मैंने आपको क्या बताया था, जो उद्योग स्थापित किए जाते हैं वो कच्चा माल जहाँ से आसानी से उपलब्ध हो जाए वहाँ पर भी स्थापित किए जाते हैं। जलवायु भी ठीक ठाक होनी चाहिए, जलवायु से मतलब है वहाँ की भूमि से मतलब है, वहाँ की जल से मतलब है, है ना। तो ये भी मैंने आपको बताया था, भूमि अच्छी होगी वहाँ पर स्थापित होंगे, जल आसानी से प्राप्त हो जाए वहाँ पर भी स्थापित होंगे। तो दोनों ही यहाँ पर कैसे दिए गए, करेक्ट दिए गए हैं। थर्ड विकल्प इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर बात करूंगा औद्योगिक प्रदेश की। औद्योगिक प्रदेश क्या होते हैं? औद्योगिक प्रदेश का विकास तब होता है जब कई तरह के उद्योग एक दूसरे के निकट स्थित होते हैं, वे अपनी निकटता के लाभ आपस में बांटते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, औद्योगिक प्रदेश बोलते हैं। डायरेक्ट दोस्तों यहीं से क्वेश्चन उठाकर एग्जाम में पूछा गया है इन्हीं लाइनों से। उस क्वेश्चन को सबसे पहले कराने से पहले एक बार यहाँ पर सुन लीजिएगा। औद्योगिक प्रदेश का विकास तब होता है जब कई तरह के उद्योग एक दूसरे के निकट होते हैं और अपनी निकटता का लाभ आपस में साझा करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, औद्योगिक प्रदेश कहलाता है। क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर है, जब कई उद्योग एक दूसरे के करीब होते हैं और अपनी निकटता के लाभों को साझा करते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहते हैं औद्योगिक प्रदेश या औद्योगिक क्षेत्र कह लो या औद्योगिक प्रदेश कह लो, है ना। करेक्ट आंसर यहाँ पर सेकंड विकल्प हो जाएगा। यहाँ पर कुछ विश्व के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश पूर्वोत्तर अमेरिका, पश्चिमी अमेरिका, मध्य यूरोप, पश्चिमी और मध्य यूरोप, पूर्वी यूरोप और पूर्वी एशिया। यहाँ पर क्या है, विश्व के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश आपके स्थित हैं। मुख्य औद्योगिक प्रदेश अधिकांशतः शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, समुद्री पत्तन के समीप और विशेष तौर पर कोयला क्षेत्रों के निकट स्थित होते हैं। तो कोयला जहां पर आसानी से मिलेगा वहां पर अधिक आपके विश्व के औद्योगिक प्रदेश स्थापित हैं। समुद्र के तटों के किनारे पत्तन में और शीतोष्ण कटिबंध वाले क्षेत्र के समीप पाए जाते हैं। जैसा कि आप इस मानचित्र में देख पा रहे होंगे, ये विश्व के औद्योगिक प्रदेशों के यहाँ पर नाम दिए गए हैं। कई तो समुद्र के किनारे स्थापित किए गए हैं। चलिए आपको आगे बताता हूँ। भारत के जो औद्योगिक प्रदेश हैं, ठीक है ना, उनके बारे में मुंबई पुणे हो गया, मुंबई पुणे समूह हो गया, बंगलौर तमिलनाडु प्रदेश हो गया, हुगली प्रदेश हो गया, अहमदाबाद बड़ोदरा प्रदेश हो गया, छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश, विशाखापट्टनम गुंटूर औद्योगिक प्रदेश, गुड़गांव दिल्ली मेरठ औद्योगिक प्रदेश, कोल्लम तिरुवनंतपुरम औद्योगिक प्रदेश। ये कुछ भारत के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश को मैंने आपको यहाँ पर बताने का प्रयास किया है। चलिए आगे आगे एक घटना बताई गई है, औद्योगिक विपदा।
जो कि 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में घटी थी, जिसको भोपाल त्रासदी के नाम से जानते हैं, भोपाल, है ना। गैस, उस गैस का नाम क्या था? उस गैस का नाम था विषैली मिथाइल आइसोसोनाइट एम आई सी, उस गैस का नाम था, है ना। जिससे कि कितने लोगों की मृत्यु हुई थी यहाँ पर बताया गया है, कितने लोगों की, पैंतीस हजार पाँच सौ अट्ठानवे लोगों की यहाँ पर मृत्यु हो गई थी, ठीक है ना। इतना आपको बता दिया। चलिए आगे बात करेंगे। आगे यहाँ पर क्या है, आगे भी एक घटना के बारे में यहाँ पर बताया गया है। ये घटना उतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितना मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। अब आपको एक चीज़ यहाँ पर बताऊंगा, कौन सी चीज़ वो यहाँ पर समझो, क्या आप जानते हो, डू you now. उभरते हुए उद्योग को सनराइज उद्योग के नाम से जानते हैं। इसमें सूचना प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य लाभ, सत्कार और ज्ञान से संबंधित उद्योग शामिल हैं। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। उस क्वेश्चन को सबसे पहले कराने से पहले सनराइज उद्योग यानी कि उभरते हुए उद्योग के उदाहरण की बात करूंगा। इसमें सूचना प्रौद्योगिकी को शामिल किया गया, स्वास्थ्य लाभ को शामिल किया गया, सत्कार और ज्ञान को शामिल किया गया है। क्वेश्चन चलिए आपको यहाँ पर अब करवा देता हूँ। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा गया है, किस उद्योग को नवोदित विकासशील उद्योग यानी कि सनराइज के नाम से जानते हैं? अब आप कहोगे कि सूचना उद्योग को कहते हैं। किसको? सूचना उद्योग को कहते हैं। प्रमुख उद्योगों का वितरण जो कि महत्वपूर्ण है, सूती वस्त्र उद्योग, लोहा इस्पात उद्योग और सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग की यहाँ पर बात करूंगा। जैसे आपको बताना चाहूँ, लोहा इस्पात उद्योग और सूती वस्त्र उद्योग ये काफ़ी पुराने उद्योग हैं, जबकि सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग एक नया उभरता उद्योग यानी कि सनराइज उद्योग है। वे देश जिसमें लोहा इस्पात उद्योग अवस्थित हैं, वे देश महत्वपूर्ण हैं जहां पर लोहा इस्पात उद्योग अवस्थित हैं। पहला है जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका, चाइना, जापान, रूस। यहाँ पर ये कैसे देश हैं? लोहा इस्पात वाले देशों के नाम मैंने आपको गिनवाए हैं। आगे वस्त्र उद्योग वाले देश भारत, हांगकांग, दक्षिण कोरिया, जापान और ताइवान में संकेंद्रित हैं वस्त्र सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के मुख्य केंद्र मध्यवर्ती कैलिफोर्निया के सिलिकॉन घाटी में और भारत के बेंगलुरु में स्थित है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है सूचना प्रौद्योगिकी से, और जो कैलिफोर्निया में सिलिकॉन घाटी है और भारत में बेंगलुरु प्रदेश में है, है ना। चलिए आगे बात करेंगे लोहा इस्पात उद्योग की, जो कि काफ़ी यहाँ पर बड़ा यहाँ पर दिया गया है। लोहा इस्पात उद्योग के बारे में आपको बताऊंगा बिल्कुल सिंपल सरल शब्दों में, ठीक है ना। उद्योग के लिए निवेश, श्रम, पूंजी, स्थान, अन्न अवसंरचना के साथ साथ लौह अयस्क, कोयला और चूना पत्थर कच्चे माल के रूप में सम्मिलित किए जाते हैं। लौह अयस्क से इस्पात निर्माण की प्रक्रिया के कई चरण शामिल किए गए हैं। जैसे पहला चरण की मैं बात करूं, कच्चे माल को झोंका भट्टी में रखा जाता है जहां यह प्रगलित होता है। इसके बाद यह परिशोधित होता है, प्राप्त उत्पाद इस्पात इस्पात होता है। अन्य उद्योगों में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है। इस्पात कड़ा होता है और इसे आसानी से काटा और आकार दिया जा सकता है अथवा इसमें तार बनाए जा सकते हैं जैसे एल्यूमिनियम, निकल। यहाँ पर आकृति में दर्शाया गया है इस्पात का उत्पादन कैसे होता है। आठ टन कोयला को यहाँ पर दिखाया गया है, उसके साथ चार टन अयस्क को मिलाया जाता है और एक टन चूना पत्थर को मिलाने के पश्चात एक टन इस्पात का निर्माण किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों इन चीज़ों को आप छोड़िएगा, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया है। इस्पात प्राय आधुनिक उद्योगों का मेरुदंड कहलाता है। रीढ़ की हड्डी कौन कहलाता है? रीढ़ की हड्डी कहलाता है इस्पात उद्योग। उद्योगों का उद्योग रीढ़ की हड्डी कहलाता है इस्पात उद्योग। D triple S B, T G T, P G T और CTET की परीक्षा में इस स्टेटमेंट से एक दो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इसलिए महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। लगभग सारी वस्तुएं जिनका हम उपभोग करते हैं वर्तमान में, वे या तो लोहा या इस्पात से बने होते हैं या इन धातुओं से निर्मित होते हैं। औजारों और मशीनों से बने पोत, रेलगाड़ी, ट्रक, ऑटो अधिकांशतः इस्पात से ही बने होते हैं। यहाँ तक कि सेफ्टी पिन, सुइयां जिनका उपयोग आप करते हैं वे भी इस्पात से ही बनी होती हैं। तेल कूप इस्पात से ही मशीनों से बोधित किए जाते हैं। इस्पात की पाइपलाइन से तेल परिवाहित किया जाता है। खनिजों का खनन इस्पात के उपकरणों से ही होता है। कृषि के यंत्र प्रायः इस्पात के ही बने होते हैं, यानी कि हर चीज में ही लोहा का उपयोग किया जाता है। आगे यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण जानकारी बताई गई है, जो उद्योग आपके स्थापित किए जाते थे 1800 ईस्वी से पहले इस्पात उद्योग वहां पर स्थित थे जहां पर कच्चा माल प्राप्त हो जाए, विद्युत आपूर्ति यानी कि बिजली भी अच्छी खासी आती हो और बहता जल आसानी से उपलब्ध हो जाए। यानी कि 1800 में केवल इतना ही चाहिए था, कच्चा माल, विद्युत, बहता जल मिल जाए, वहीं पर ये उद्योग स्थापित कर दिए जाते थे। उसके बाद धीरे धीरे टाइम व्यतीत होता है और उद्योगों के लिए आदर्श स्थिति कोयला बन गया, जहां पर आसानी से कोयला प्राप्त हो जाए वहां पर ये उद्योग स्थापित होने लगे नहरों के पास में और रेलवे लाइन के पास में। और 1950 के बाद में क्या हुआ, लोहा और इस्पात उद्योग समुद्र पतन के निकट, जो समुद्र के पत्तन होते हैं उनके निकट मतलब कि स्थापित होने लगे। तो ये क्या हुआ, ये धीरे धीरे परिवर्तन हुआ है ना, धीरे धीरे परिवर्तन होने लगा।
चलिए आगे आपको ले चलता हूँ। आगे यहाँ पर बताऊंगा, महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। सभी महत्वपूर्ण इस्पात उत्पादन केंद्र जैसे भिलाई, दुर्गापुर, बर्नपुर, जमशेदपुर, राउरकेला, बोकारो एक ही प्रदेश में स्थित हैं, जो चार राज्यों में फैले हैं। वे चार राज्य हैं पश्चिम बंगाल, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़। भद्रावती, विजयनगर कर्नाटक में है, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, सेलम तमिलनाडु में अन्य महत्वपूर्ण हैं। ठीक है ना, ये महत्वपूर्ण कुछ यहाँ पर केंद्रों के नाम बताए गए थे। यहाँ पर बात करेंगे जमशेदपुर। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में केवल एक ही इस्पात का कारखाना था, Tata iron and steel company limited TISCO. यह निजी स्वामित्व में था। स्वतंत्रता के बाद सरकार ने यह कार्य अपने हाथ में ले लिया और बहुत से लोहा इस्पात संयंत्र स्थापित किए। झारखंड में स्वर्ण रेखा और खरकई नदियों के संगम के समीप साकची में सन 1907 में टिस्को की शुरुआत की गई। बाद में साकची का नाम बदलकर जमशेदपुर रखा गया। भौगोलिक रूप से जमशेदपुर देश में लोहा इस्पात केंद्र के रूप में सर्वाधिक सुविधाजनक स्थान है। तो भैया यहाँ से तीन से चार क्वेश्चन बनेंगे इन्हीं लाइनों से, जितना मैंने आपको बताया है। हर कंपटीशन एग्जाम में एक क्वेश्चन यहाँ से आता ही है, वो आता सुवर्ण रेखा किसके किनारे है? जमशेदपुर, टाटा नगर जिसको बोलते हैं ना, वो है सुवर्ण रेखा। और एक नदी का नाम क्या है? और एक नदी दूसरी है खरकई, नदियों के संगम में ये बसा हुआ क्षेत्र है। 1907 में टिस्को की शुरुआत हुई थी। जमशेदपुर का पुराना नाम अगर आपसे पूछ लिया जाए साकची, साकची इसका पुराना नाम है, ठीक है ना, बाद में बदलकर कर दिया गया था। चलिए आगे बात करेंगे। ये मानचित्र में दिखाया गया सुवर्ण रेखा नदी यहाँ पर है, है ना, और ये वाली नदी यहाँ पर है, इसके संगम पर ये पूरा क्षेत्र यहाँ पर बसा हुआ है टाटा नगर यानी कि जमशेदपुर, जो कि लोहा इस्पात उद्योग की बात यहाँ पर मैंने आपको बताई, ठीक है ना। और आगे भी बताया गया है जो यह स्थान है ना, बंगाल नागपुर रेल मार्ग पर काली माटी स्टेशन से मात्र 32 किलोमीटर की दूरी पर है। यह स्थान लौह अयस्क, कोयला और मैंगनीज निक्षेपों के साथ साथ कोलकाता के निकट भी स्थित है, जहां विशाल बाजार उपलब्ध है। बिल्कुल टिस्को को झरिया कोयला क्षेत्रों से कोयला और उड़ीसा, छत्तीसगढ़ एक्स चूना पत्थर, डोलोमाइट और मैंगनीज प्राप्त होता है, यानी कि इसको हर चीज प्राप्त होती है। इस्पात, चाहे मैं झरिया की बात करूं, झरिया एक प्रसिद्ध स्थान माना जाता है। झरिया किस लिए? कोयला के लिए माना जाता है। और यहाँ पर जो नदियां हैं ना, दो मैंने आपको बताई, खरकई और स्वर्णरेखा, नदियों से पर्याप्त जल की पूर्ति होती है। यहाँ पर बताया गया पिट्सबर्ग के बारे में, जिस प्रकार भारत का इस्पात नगर जमशेदपुर को माना जाता है, उसी प्रकार संयुक्त राज्य अमेरिका का महत्वपूर्ण नगर पिट्सबर्ग को माना जाता है। यहाँ पर उद्योग को स्थानीय सुविधाएं उपलब्ध होती हैं, जैसे कच्चा जो माल है ना, वो पिट्सबर्ग से ही कोयला जैसा मिल जाता है यहाँ पर, जबकि जो लौह अयस्क है वो यहाँ पर आसानी से नहीं मिलता है। ये मिनेसोटा की खानों से प्राप्त होता है, जो कि पिट्सबर्ग से 1500 किलोमीटर की दूर है।
इन खानों और पिट्सबर्ग के बीच नौ परिवहन का सर्वोत्तम मार्ग ग्रेट लेक्स जलमार्ग आता है। ग्रेट लेक्स एक झील है जिसके बारे में आपको यहाँ पर बताऊंगा। यह अयस्क के नौ परिवहन हेतु सस्ता मार्ग है। ग्रेट लेक्स से पिट्सबर्ग क्षेत्र तक यह लौह अयस्क रेल गाड़ियों से लाया जाता है। ओहियो, मोनोंगहेला, एलघनी नदियों से पर्याप्त जल प्राप्त होता है। तो ये नदियां याद रखना आप लोग, है ना। ये तीन आपकी नदियां बताई गई हैं जहां से जल आता है पिट्सबर्ग उद्योग के लिए, ओहियो, मोनोंगहेला और एन एल हनगनी, है ना, एल घनी नदियों के नाम यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है ना। और आगे यहाँ पर क्या बताया गया, डू you now यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है, ग्रेट लेक्स के नाम से सुपीरियर, ह्यूरान, ओंटारियो, मिशिगन और ईरी, इन पांच झीलों में से सबसे बड़ी कौन सी है, सुपीरियर सबसे बड़ी झील है, तो इसे ही बोलते हैं ग्रेट लेक्स, जहाँ से पिट्सबर्ग से व्यापार, यानी कि व्यापार नहीं, जो कोयला होता है ना मिनेसोटा वाला खदान से, वो पहुंचाया जाता है इन्हीं मार्ग से, ठीक है। इतना ही महत्वपूर्ण था आपके इस चैप्टर में। आपको यहाँ पर सारे क्वेश्चन करा देता हूँ। किस उद्योग को अक्सर आधुनिक उद्योगों का आधार कहा जाता है? करेक्ट आंसर होगा इस्पात। इस्पात उद्योग को रीढ़ की हड्डी यानी कि मेरुदंड के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि आधुनिक समय में इस्पात का इस्तेमाल बड़े स्तर पर किया जाता है। सभी घरों में यूज होने वाली विभिन्न प्रकार की सामग्री में भी इस्तेमाल किया जाता है। आगे क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर आपको मिलान करना है, है ना। पिट्सबर्ग के बारे में मैंने आ, आपको बताया है, ये लोहा इस्पात से संबंधित उद्योग है जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है, है ना। यहाँ पर ए का थर्ड के साथ यहाँ पर मिलान हो जाएगा। मैंने आपको बताया था मैनचेस्टर, मैनचेस्टर सूती वस्त्र से संबंधित होता है। भारत का मैनचेस्टर हैदराबाद को और जापान का ओसाका को बोलते हैं। डी का यहाँ पर टू के साथ मिलान हो जाएगा। जो लेनिनग्राड है ना, लेनिनग्राड ये जहाज के लिए माना जाता है। बी का यहाँ पर फोर हो जाएगा। और हवाना, हवाना सिगार के लिए माना जाता है, तो यहाँ पर सी का पहला हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मिलान होगा। अगला प्रश्न यहाँ पर है, उद्योग का निम्नलिखित में से कौन सा वर्गीकरण आधार उत्पादों पर लागू होता है? कपास, जूट, ऊन, रेशमी कपड़ा, चाय, रबड़ और चीनी, कॉफी, खाद्य तेल। ये किसके उदाहरण हैं? प्रमुख हैं, उपभोक्ता हैं या कृषि आधारित हैं? तो मैंने आपको क्या बताया, कृषि आधारित हैं। ये कृषि कृषि से संबंधित होते हैं। जैसे कपास का उदाहरण उत्पादन खेतों में किया जाता है, कृषि पर आधारित होगा। जूट का भी ऊन, ऊन, ऊन का मतलब जो कि जीव जंतु से प्राप्त होते हैं। कृषि आधारित में किनको शामिल किया गया? जो जीव जंतु से भी प्राप्त हो जाए उसको भी किसमें शामिल किया गया? उसको भी कृषि आधारित में ही सम्मिलित किया गया है, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीजें, चीनी, कॉफी, ये सब कुछ खेतों में होता है, यानी कि कृषि आधारित होता है। इसके साथ जानवरों से उत्पादित पदार्थ को भी सम्मिलित किया जाता है।
चलिए आगे बात करेंगे। आगे क्वेश्चन क्या था, किस उद्योग, किसी उद्योग की अवस्थिति मुख्यतः किस कारक पर निर्भर करती है? कच्चे माल पर भी निर्धारित करती है, जलवायु, पानी, भूमि, श्रमिक, पूंजी, सब पर निर्भर करती है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर दोनों आपके हो जाएंगे। आगे क्वेश्चन क्या है, आगे यहाँ पर है स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को निम्न में से किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा डी, सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र और संयुक्त और सहकारी क्षेत्र में बांटा जाता है। छोटे और बड़े पैमाने पर दो किसके आधार पर इसको बांटा गया है? ये बांटा गया है आकार के आधार पर, है ना। स्वामित्व के आधार पर मैंने आपको बता दिया। कृषि आधारित, वन आधारित, ये खनिज आधारित किसके आधार पर हैं? ये कच्चे माल के आधार पर हैं, कच्चे माल के आधार पर हैं। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, आगे क्वेश्चन क्या है, इसमें कहा गया है, क्या कहा गया है, सनराइज उद्योग का उदाहरण आपसे पूछा है। करेक्ट आंसर यहाँ पर जो उभरते हुए उद्योग होते हैं ना, तेजी से जो डेवलप हो रहे हैं, वो आपके सूचना प्रौद्योगिकी को यहाँ पर शामिल किया गया है। आगे क्या है, संयुक्त क्षेत्र के उद्योग का स्वामित्व संचालन राज्यों और व्यक्तियों अथवा व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है। करेक्ट। अमूल डेयरी संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है? नहीं, ये कैसा उद्योग है, ये सहकारी है। जो डेयरी वाला उद्योग होता है ना, इसमें श्रमिक लोग, कामगार लोग और जो मालिक होता है ना, ये सब कुछ सम्मिलित रूप से करते हैं, इसलिए इसको सहकारी के नाम से जानते हैं, सहकारी के नाम से जानते हैं। इसलिए आपका ये संयुक्त क्षेत्र में नहीं आएगा बल्कि सहकारी में आएगा। पहला करेक्ट, दूसरा गलत, पहला सत्य परंतु भी असत्य हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आगे, जब कई उद्योग एक दूसरे के करीब या निकट होते हैं और अपनी निकटता के लाभों को साझा करते हैं तो इसे कहा जाता है औद्योगिक प्रदेश या औद्योगिक क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। आगे क्या है क्वेश्चन, आगे है आधुनिक उद्योगों का आधार किसे कहा जाता है? इस्पात को कहा जाता है, मैंने आपको बता दिया था। वीडियो दोस्तों पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने छह सात दोस्तों के साथ इस वीडियो को अवश्य शेयर करें। वीडियो को लाइक भी कर देना, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर देना। नए हो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को फटाक से सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।